फर्जी डॉक्टर ने किया गर्भवती महिला का ऑपरेशन, जच्चा बच्चा की हुई मौत। डॉक्टर्स जिन्हें भगवान के दूसरे रूप में जाना जाता है, जो इंसान का इलाज कर उन्हें नई जिंदगी देते हैं। बड़ी बड़ी डिग्रियां और पढ़ाई करने के बाद जब एक पुरुष या महिला डॉक्टर बनती है तो वह हर नामुमकिन कोशिश करते हुए इलाज कर पेशेंट की जान बचाती है। लेकिन बड़ा सवाल यह है, क्या आठवीं पास व्यक्ति डॉक्टर बन सकता है? क्या वह किसी गर्भवती महिला का ऑपरेशन कर सकता है? तो आपको बता दें, ऐसा ही एक मामला सुल्तानपुर से आया है, जहां पर आठवीं पास फर्जी डॉक्टर ने एक गर्भवती महिला का ऑपरेशन किया और इलाज के दौरान जब केस बिगड़ गया तो बिना रेफर किए ही इलाज के लिए लखनऊ भेज दिया, जिसके बाद रास्ते में ही जच्चा बच्चा की मौत हो गई। परिजनों ने इसकी शिकायत पुलिस से की और पुलिस ने जब मामले की जांच की तो चौंकाने वाले खुलासे हुए। दरअसल जिस डॉक्टर ने महिला को ऑपरेशन किया था उसके पास ना ही कोई डिग्री है और ना ही वह पढ़ी लिखी है। वह सिर्फ आठवीं पास है और उसका सहयोगी मात्र पांचवीं पास ही निकला। आपको बता दें कि ये मामला बल्दीराय इलाके के मां शारदा अस्पताल का है। वहीं जांच में यह भी पता चला कि अस्पताल संचालक भी बारहवीं पास ही है। पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने परिजनों की तहरीर पर आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जब पड़ताल की तब यह भी खुलासा हुआ कि आठवीं पास डॉक्टर का नाम राजेंद्र प्रसाद शुक्ला है। संचालक राजेश साहनी खीरी जिले का और राजेंद्र और उसका सहयोगी अयोध्या के रहने वाले हैं। फिलहाल पुलिस ने तीनों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस अधीक्षक अरविंद चतुर्वेदी ने जिलाधिकारी और मुख्य चिकित्सा अधिकारी को ऐसे अस्पतालों को चिन्हित कर कार्रवाई के लिए पत्र लिखा है। आखिर कब तक प्रशासन की निगाहों में धूल झोंकते हुए इस तरह के फर्जी डॉक्टर्स के साथ अस्पताल चलते रहेंगे और न जाने कितने लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ेगी। इस खबर को देखने के बाद आप भी अपनी प्रतिक्रिया हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।